आज हम बनाएँगे कच्चे हरे tamatar ki sabji, जो कि स्वाद में खट्टी, मीठी और तीखी होती है। आप इसे चटनी और सब्ज़ी दोनों कह सकते हैं। बहुत ही यमी और मज़े की बनती है और इससे पहले आपने ये सब्ज़ी नहीं खाई होगी। आप इस सब्ज़ी को पराठे पूरी के साथ में एंजॉय कर सकते हैं और बिलीव मी फ्रेंड्स, यदि आपने इसे एक बार बना के खा लिया तो बार बार आप इसे बनाकर खाना चाहेंगे। मैंने यहाँ पे ये चार से पाँच मीडियम साइज़ के टमाटर लिए हैं। ये कच्चे टमाटर हैं, एकदम फ्रेश हैं। इन्हें धो लिया है, बाद में इनके आप डंठल निकाल दीजिए। अब हम इनकी वेजेस यानी कि लंबी लंबी फाँके कट कर लेंगे, जिस तरह से कि हम आलू की वेजेस कट करते हैं। तो ये सब्ज़ी बहुत ही मज़े की बनती है। इसमें इस तरह से मोटा मोटा ही कट करेंगे, जिससे इसका स्वाद बहुत ही बढ़िया आता है, क्योंकि टमाटर स्वाद में खट्टे होते हैं। और इस तरह से टमाटर कट कर लिए हैं। अब हम यहाँ पर ये करीब सात से आठ कम तीखी वाली हरी मिर्च लेंगे। इन्हें भी मैंने धो लिया है और इसके डंठल निकालने के बाद में इस तरह से हम इन्हें मोटा मोटा कट करेंगे। बीच में एक बार स्लिट लगाएँ और दो से तीन टुकड़ों में कट कर लीजिए और जो बड़े बड़े बीज होते हैं उन्हें आप रिमूव कर दीजिए, जो कि खाने में बिल्कुल भी अच्छे नहीं लगते हैं और बहुत ज़्यादा तीखा हो जाएगा यदि हम इस तरह से बीज डालेंगे तो। तो इस तरह से मिर्ची भी तैयार है। अब हम एक कढ़ाई लेंगे, इसमें एक टेबलस्पून के करीब इसमें तेल डाल देंगे। तेल को अच्छे से लो फ्लेम पे गर्म होने दीजिए। अब हम इसमें डालेंगे आधा चम्मच ही राई के दाने और साथ ही हम इसमें डाल देंगे आधा चम्मच ही जीरा और इन चीज़ों को लो फ्लेम पर ही तड़कने देंगे। आधा चम्मच हम यहाँ पे कलौंजी डाल देंगे, बहुत अच्छा स्मोकी फ्लेवर आता है कलौंजी से। आधा चम्मच हम यहाँ पे मेथी दाना डालेंगे, इससे अचारी फ्लेवर आएगा इसका। और साथ ही चार हम यहाँ पे लौंग डाल देंगे, लौंग से इसमें काफ़ी अच्छा तीखापन आता है। एक तेज़पत्ता और साथ ही हम एक यहाँ पे दालचीनी का टुकड़ा भी डाल देंगे। तो इस तरह से सभी चीज़ें डालने के बाद में हम इसका फ्लेवर तेल में अच्छे से आने देंगे। तो इन्हें आप अच्छे से यहाँ पर लो फ्लेम पर पकने दीजिए। जितना अच्छा इसका फ्लेवर आएगा उतना ही बढ़िया हमारी सब्ज़ी बनकर आएगी। अब मैं यहाँ पे एक टेबलस्पून ये टूटे हुए काजू डाल दूँगी। मैंने एक काजू को दो पीसेस में तोड़ लिया था। साथ ही हम यहाँ पे एक टेबलस्पून ये किशमिश डालेंगे। तो किसी भी चीज़ को स्किप ना करें। यदि आपको एकदम परफेक्ट मज़े की टमाटर की चटनी या सब्ज़ी जो भी कहें वह खानी है तो इसे लो फ्लेम पे कुछ सेकंड्स के लिए हमें फ्राई करना है। अब हम यहाँ पे इसमें डाल देंगे कटी हुई मिर्च जो हमने काट के रखी थी और इस तरह से हम यहाँ पे मिर्च का भी फ्लेवर तेल में आने देंगे। जब भी हम इस तरह की कोई सब्ज़ी बनाते हैं तो जो मिर्च, अदरक और जो भी चीज़ें होती हैं इनका फ्लेवर तेल में अच्छे से आने दीजिए, तभी सब्ज़ी का असली मज़ा आता है। हलवाई लोग इसी तरह से इन्हें भूनते हैं। अब हम यहाँ पे डाल देंगे कटे हुए टमाटर जो हमने काट के रखे थे। अब हम यहाँ पे इसे मिक्स करेंगे। तो टमाटर को भी हम इसमें भुनने देंगे। फ्लेम को लो पे ही रखें। ध्यान रखें सब्ज़ी हमारी पाँच से छः मिनट में बन के तैयार हो जाती है, तो बहुत ज़्यादा ओवर कुक नहीं करना है। मिर्ची और टमाटर काफ़ी जल्दी पक जाते हैं। अब आधा चम्मच के करीब मैं यहाँ पे लाल मिर्च पाउडर डाल दूँगी। साथ ही मैं यहाँ पे डालूँगी थोड़ी सी हल्दी पाउडर और हम यहाँ पे डालेंगे इसमें एक चम्मच या आधा चम्मच के करीब यहाँ पे नमक डाल देंगे। नमक टेस्ट के अकॉर्डिंग कम ज़्यादा कर सकते हैं और इसे हम अच्छे से स्टर कर लेंगे। आप चाहें तो यहाँ पे लाल मिर्ची स्किप कर सकते हैं यदि आपकी मिर्च तेज़ है, हरी मिर्च तेज़ है तो। लेकिन मैंने मिर्च हल्की तीखी वाली ली थी तो मैंने हल्की सी इसमें लाल मिर्च डाली है। अच्छे से भुन गई है। अब हम यहाँ पे इसे ढक देंगे और करीब दो मिनट के लिए इसे लो फ्लेम पे पकने देंगे। लो दो मिनट के बाद में हम इसे एक बार खोल के अच्छे से मिक्स कर देंगे ताकि सब्ज़ी नीचे से लगे ना, क्योंकि हमने कोई भी पानी या कुछ नहीं डाला है। तो इसे एक बार इस तरह से ज़रूर मिक्स कर लीजिए। उसके बाद हम इसे वापस से ढकेंगे और वापस इसे अच्छे से पकने देंगे। जैसा कि आप देख रहे हैं टमाटर भी अच्छे से गले नहीं है और बहुत ज़्यादा गलाने नहीं है, लेकिन वापस ढक के आप इसे दो मिनट के लिए अच्छे से पकने दीजिए। अब दो मिनट और हो चुके हैं। अब हम यहाँ पे इसे खोल के चेक कर लेते हैं। हमारी सब्ज़ी बिल्कुल बन के तैयार है। इसी तरह की हमें सब्ज़ी चाहिए। ये टमाटर जब और मिर्ची जब हम दो या तीन दिन के लिए रखेंगे तो और भी ज़्यादा गल जाते हैं। अब स्वाद बढ़ाने के लिए इसमें आधा चम्मच के करीब काला नमक डाल दीजिए, आधा चम्मच आप यहाँ गरम मसाला डाल दीजिए और साथ ही हम यहाँ पे एक टेबल स्पून चीनी डाल देंगे। आप चाहें तो गुड़ भी डाल सकते हैं और इन सभी चीज़ों को डाल के अच्छे से मिक्स कर लेंगे। बस चीनी के गलने तक हमें इसे पकाना है और हमारी लजीज स्वादिष्ट सब सब्ज़ी, टमाटर की चटनी जो भी आप कहें वे बन के तैयार हो चुकी है। बिलीव मी फ्रेंड्स, एक बार इसे ज़रूर ट्राई कीजिए। आलू के पराठे, मूली के पराठे, गोभी के पराठे से बहुत ही बढ़िया लगती है। मेरे मुंह में तो अभी से ही पानी आ रहा है। इसे बनाएं, खाएं, मज़े करें और हमारे साथ इसी तरह की रेसिपीज़ के लिए बने रहें। मिलते हैं एक नई रेसिपी के साथ। Thank you.